बंद मुखी लाक की, खुल गई तो खाक की दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि लोग आपको प्रोवोक करते हैं, आपको उकसाते हैं आपकी इंद्रियों में कमपन महसूस हो जाता है आपकी इंद्रियों दिमाग को सिगनल देती है, कि आप कुछ बोलो, कुछ react करो, उसको सबस सिखाओ बस वही पर आपके चलत्री की परिक्षा होती है, और आपके आने वाले काम्याबी पर आपकी तेजी की परिक्षा होती है और यहीं आपका चुप रहना या आपका बोलना ये डिसाइड करता है कि आप कितने सधे हुए हूँ नमस्ते आजी मैं हूँ मैंग धहरेवान आपका अपना हैपी वाला ही लेड़ दोस्तो हम यहाँ हील करना सेखते हैं लाइप के छोड़ी चोड़ी प्रॉलम्स को जिने सीख कर आप अपनी पर्सनल और सोशल लाइफ में ग्रोव करते हैं वो भी हैपी वाले अंदास दोस्तो मौन चुप पी एक साधना है एक कटिन साधना है यहाँ पर आपको सिद्ध करना होता है कि आप कहां तक कब तक बिना बोले अपना काम कर सकते हो चुप रह करके सामने वाले को जवाब दे सकते हो क्योंकि यह दुनिया दुस्त लोगों से भरी हुई है लोग आपको उकसाते हैं लोग आपको बेवजह उकसाते हैं और आप उनके उकसाने से प्रवोक होने करने से प्रवोक होते हैं देन आप उन्हें जवाब देते हैं और जैसे ही आप उन्हें जवाब देते हैं वो एक स्तर नीचे उतर कर आपको दूसरा जवाब देते हैं और फिर अगर आप उन्हें जवाब दिया तो फिर वो स्तर नहीं है और अंत में आपको हार नहीं होगा क्योंकि आप अच्छे इंसानों में से एक है आप तमीजदर लोगों में से एक है आप संसकारी लोग है जिनके संसकारी घराब है वो किसी भी स्तर तक उतर सकता है उनका कोई स्तर ही नहीं तो अगर आपको तब भी हार नहीं है तो प्रवोक करने दो और अपने गोल्स वर फोकस करो आपको उस समय अपना पूरा ध्यान उस चीज़ पर रखना चाहिए कि इस बंदे से बहस ना करके मैं क्या-क्या चीज़े बचा सकता हूँ अपनी सबसे कीमती उर्जा मैं बजा सकता हूँ जिसे मैं अपनी पढ़ाई में अपनी गोल्स पे अपने गाम में अपने धंदे में अपनी साधना में लगा सकता हूँ यह लोग अपनी सारे जिन्दगी का जो फ्रस्टेशन है वो कहीं ने कहीं ताने के फॉम में आप पर उतार रहे होते हैं कि देखना यह ऐसा ऐसा है यह लेड़ से सोके उड़ता है रात को देड़ तक जाकता है दोस्तों के साथ गेड़ियां मारता है यह घर का काम नहीं करती है यह जिन्दगी में कुछ नहीं कर पाएगी यह जाके बरतन मांजेगी यह जाके भीक मांगेगा यह कभी इसको इनको का ऐसासत कर रहा है, उसकी यहां की भाइब को देखो, यह सारी चीजें कैसे रिष्टेदार आपको मिलेंगे, तकरीबन हर घर में होते हैं, और अगर आप उनसे अपने मूँ से बहस नहीं कर पा रहे हो, तो आप मन में उनसे बहस कर रहे होते हो, आपके बिनका आप उने कुछ बोल नहीं पा रहे हो, तो अंदर भहस चड़ जाती है, अंदर एक जंग चड़ जाती है, उस कंडिशन में भी हमें क्या करना है, हमें सबसे पहले तो यह सीखना है, कि वो उनकी आदत है, कि बेशक वो बोरी बात कर रहे हैं, लेकिन है तो वो हमारे परी ज नहीं, तो क्या करना चाहिए, उनकी बातों को अंसुना करना शिर सिखना होगा, हमें कान, आख और दिमाग सब को क्लोस करना होगा, देखो मैं आपको गुंगा होने नहीं बोल रहा हूँ, कई बार लाइप में ऐसे सिचुशन साते हैं, जहां आपको जवाब देना पड़ तो फिर तुम्हारी जोती है और मेरा सर, ऐसे तो कोई बिल्जा मैं तुम्हारी पर भी लगा सकता हूँ, तो जब नहीं बोलने वाला परसन अपना मुह खोलता है, तो उसके बातों की वैली होती है, कई बार ऐसी महफिल जमी होती है, जहां लोग अनाप्षना बाते कर रह तो आपने तरफ से कुछ बोलू, अपने तरफ से कुछ पॉइंट करू, अपने तरफ से अपने नॉलेज को एड करू, ता कि मैं प्रूफ कर सकू कि मैं भी जानता हूँ, मुझे भी पता है, मुझे बिस चीज का नॉलेज है, ऐसे सिच्वेशन भी कई आपके पास लेकिन ये करने से आपको कुछ नहीं मिलेगा, कुछ भी नहीं मिलेगा, मैंने उसी महफियल में चीज देखा, कि वो इज़त उस ताइम मुझे ने विली मुझे मैं बताना चाहूँगा, वहाँ एक और ज्यानी परसन बैठे हुए थे, सब लोग अपना-पना बात कर रहे सर आप बताओ, आपकी क्या रहा है, ये दुखो ऐसे सी भाते हो रही है, तो आप बताओ, आप क्या कहना चाहूँगा, मैं बहुत खुश हुआ, ये सोच की बहुत खुश हुआ, ये देखो, वो परसन सब को जानते हैं, बहुत को जानते हैं, लेकिन बीच में नहीं शुलब मैं, वो मंजसे मुझसे पूश थे, मेरे कहने का मतलब ये है, जब आप ज़्यादा नहीं बोलते हैं, जब आप बकवास की बाते हैं, तो आपके बातों में ऐ महत्व आ जाता है, बहार आ जाता है, जो आप बोलेंगे, वो लोग सुनेंगे, और सब से इंपरिंट है कि अपने क्या किया कैसे किया कहा तक किया आपके action आपके result को दिखा देंगे कर और ऐसा है कर्म का जब result अता है सब का मुळबन हो जाता है जिन्होंने आपको घर परिवार में प्रोवोग किया आपको ताने दिये दोस्तों Candice तियारी में जो आपको चिढ़ाएं कहीं पर आपको बहुत ज़्यादा हैरास किया मेरे पास ऐसे कई ग्जामपल्स है जिसमें बहुत सारी लड़के जिन्हों ने अपनी धंग से फिजिक मेंटेन ने करी हैं अपने फिटनस पर काम ने दिखने में नियाथी साधरण है और नहीं अपने लुक्स पर अपने फिटनस पर किसी चीज़ पर काम नहीं किया लेकिर उन्हों ने पढ़ाई बहुत अच्छे लड़की से शादी हुए बहुत सुंदर बहुत थीख श्रक शादी कर यह जब उसने प्रपोस किया, कई लड़िए ने असे ताना दिया, वल्छे तु अपनी शकल देख, अपना लुक देख, अपनी बॉड़ी देख, अपनी फिटनेस देख, तो क्या है, तेरे को कौन लड़की मिलेगी, तेरे से कौन लड़की शादी करेगा? तो उस टेम उसने एंसर नहीं दिया वो देने योग्य भी नहीं था लेकिन जब उसने अपने लाइफ में काम्याबी लेकर आया वो कोई बड़ा बिजनस कर लिया या एक गवर्वन जॉब लगा लिया या वाटेवर जो भी उसने सक्सेस्पूल हुआ तो अपने आप उसको एक बहुत ही खुपसर लड़की शादी करने के लिए उसकी जीवन में आई और मिली मेरे कहने का मतलब है ये जवाब ऐसा है कि सभी कामूबंध हो गया होगा तो ऐसा ही कुछ आपको भी करना है लोगों को जवाब दे देकर आप अपनी उर्जा वेर्थ मत कीज़े क्योंकि बोलने में बहुत उर्जा वेर्थ होती है और बोलने के लिए सोचने में भी उससे ज़ादा उर्जा वेर्थ होती है तो जब भी कोई आपको प्रवोक करें जब भी को या को उक्साए तो सिर्ब अपने गोल्स के बारे में सोचे कि मुझे ये ये करना है, मैं ये बन रहा हूँ मुझे ये जाना हिए ये करना है मुझे अभी तुषसे नहीं जीतना है अभी तुम जैसे सारे लोगों के से एक बार मимер Kang जीत जाना है मतलattered मैं तुझे अब ही नहीं हराना चाहता, मैं तुम जैसों से जीत जाना चाहता हूं, तुम जैसों से ऊपर उठ जाना चाहता हूं तो ये philosophy life की सबसे अच्छे philosophies में से एक है कि मैं तुझे अभी जवाब नहीं दूँगा पर तुझे जवाब मिलेगा ज़रूर मैं तुझे माफ नहीं कर रहा हूँ पर मैं तुझे सजा भी नहीं देना चाहता कि सजा तुझे अपने आप मिल जाएगी तेरे ही शब्दों से, तेरे ही बातों से तेरे ही विचारों से तुझे अपने आप बात में सजा मिल जाएगी और मैं उस सजा को देखने के लिए वेड भी नहीं करा मिरे पास इतना भी टाइम ने हैं कि तुझे जब सजा मिलेगी तो मैं उस टाम मुझे ध्यान भी नहीं कि तुझे सजा मिल रिए तो ये attitude अपना लीजे यही आपको आगे ले कर जाएगा आशार करता हूँ ये बात आपको बहुत जैसे समझ में आई होगी मिलते आने आले अध्धायों में तब तक के लिए नमस्ते आजी